नमस्कार, biography के आज के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं lala hansraj के बारे में। 19वीं शताब्दी के अंत में जिन महापुरुषों ने देश में शिक्षा और समाज सुधार के क्षेत्र में काम शुरू किया, उनमें lala hansraj जी का नाम बहुत ऊंचा है। एक और जहां वे डीएवी शिक्षा संस्थानों के संस्थापक थे, वहीं अछूतों के उद्धार सहित अन्य क्षेत्रों में उनका योगदान कम नहीं है। उन्होंने अपना सारा जीवन शिक्षा और समाज सुधार के कार्यों के लिए अर्पित कर दिया और बड़ी से बड़ी बाधा उन्हें पथ से डिगा नहीं सकी। lala hansraj का जन्म 19 अप्रैल 1864 ईस्वी को होशियारपुर जिला Punjab के बजवारा नामक स्थान पर हुआ था। उनके पिता का नाम लाला चुन्नीलाल और माता का नाम गणेश देवी था। इनका परिवार संपन्न नहीं था। उनका स्कूल घर से काफी दूर था। गर्मियों में वे नंगे पैर स्कूल जाया करते थे। रास्ते में धूप से बचने के लिए वे अपनी तख्ती को पैरों के नीचे ले लिया करते थे। उस पर खड़े होकर अपने पैरों की जलन मिटाते थे और कुछ देर बाद फिर तपती रेत पर चलने लगते थे। इस पर भी अपनी कक्षा में वे सदा प्रथम आते थे। हंसराज जी अभी 12 साल के ही थे कि उनके पिता का देहांत हो गया। तब उनके बड़े भाई लाहौर चले आए और अपने छोटे भाई को भी अपने साथ ले आए। लाहौर में एक बार एक दुकान पर गणित की पुस्तक खरीदने गए। दुकानदार ने मजाक में गणित का एक कठिन प्रश्न उन्हें हल करने के लिए दिया और कहा कि यदि तुमने ये प्रश्न हल कर दिया तो मैं तुम्हें मुफ्त में किताब दे दूंगा। कहना ना होगा कि हंसराज जी ने वो किताब मुफ्त में ही ली। सन 1885 में जब वे लाहौर में अपने बड़े भाई मुल्क राज के यहाँ रहकर शिक्षा प्राप्त कर रहे थे, उसी समय वहां स्वामी दयानंद सरस्वती के सत्संग में जाने का अवसर इन्हें मिला। स्वामी दयानंद के प्रवचन का युवक हंसराज पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। अब उन्होंने समाज सेवा को ही अपने जीवन का लक्ष्य बना लिया। हंसराज जी आवश्यक कार्यों से बचा सारा समय मोहल्ले के गरीब और अनपढ़ लोगों की चिट्ठी पत्री पढ़ने और लिखने में ही लगा देते थे। 1877 में aryasamaj का प्रचार करते हुए स्वामी दयानंद जी लाहौर पहुंचे और वहां उनकी धूम मच गई। काफी लोकप्रिय थे वो। ये दोनों भाई भी उनसे बहुत प्रभावित हुए। 30 अक्टूबर 1883 को जहर दिए जाने के कारण अजमेर में स्वामी जी का स्वर्गवास हो गया। लाहौर के आर्य समाजियों ने अगले ही महीने ये तय किया कि उनकी स्मृति में दयानंद एंग्लो वैदिक यानी कि डीएवी कॉलेज और स्कूल खोले जाएंगे, जहां पाश्चात्य विद्या के साथ साथ पूर्वी ज्ञान और विशेषकर वेदों की शिक्षा दी जाएगी। परंतु धन का अभाव इसके रास्ते में आ रहा था। उनके बड़े भाई लाला मुल्कराज स्वयं भी aryasamaj के विचारों वाले व्यक्ति थे। उन्होंने हंसराज के सामने प्रस्ताव रखा कि वे इस शिक्षा संस्थान का अवैतनिक प्रधानाध्यापक बनना स्वीकार कर ले। उनके भरण पोषण के लिए वे हंसराज को अपना आधा वेतन अर्थात तीस रुपए प्रति मास देते रहेंगे। व्यक्तिगत सुख के ऊपर समाज की सेवा को प्रधानता देने वाले हंसराज ने सहर्ष ही इसे स्वीकार कर लिया। इस प्रकार 1 जून 1886 को Mahatma Hansraj Dayanand Anglo Vedic high school Lahore के अवैतनिक प्रधानाध्यापक बन गए। इस समय उनकी आयु 22 वर्ष थी। सन अठारह सौ नवासी में दयानंद एंग्लो वैदिक हाई स्कूल एक कॉलेज बन गया। इस पर भी हंसराज जी अवैतनिक रूप से कार्य करते रहे। उन्होंने 1911 तक इस पद पर कार्य किया। इसके बाद ही उन्हें दयानंद कॉलेज प्रबंधन समिति का अध्यक्ष चुना गया। वर्ष 1918 में लोग उन्हें पुनः इस पद पर चुनना चाहते थे, पर mahatma hansraj इसके लिए तैयार नहीं हुए। इसके बाद उन्होंने अपना पूरा समय समाज सेवा को समर्पित कर दिया। 1919 में उन्होंने अमृतसर में इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता की। देश विदेश के आर्य समाजियों की जो पहली कॉन्फ्रेंस 1927 में भारत में हुई, वे इसके अध्यक्ष भी चुने गए। mahatma hansraj जी के कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी हैं जो उन्होंने किए। सन 1922 में हंसराज जी के कार्यकर्ताओं ने केरल के 2500 से भी अधिक लोगों को पुनः हिंदू धर्म में वापस लाया। ये लोग मोपला विद्रोह में बलपूर्वक मुस्लिम बना दिए गए थे। विकट परिस्थितियों के बावजूद भी यह कार्य mahatma hansraj के नेतृत्व में एक शिविर लगाकर लाला कौशल चंद और पंडित मस्तान चंद ने किया था। सन अठारह सौ पचानवे में बीकानेर में आए भीषण अकाल के दौरान दो वर्षों तक बचाव व सहायता का कार्य किया और ईसाई मिशनरियों को सेवा के छद्म वेश में पीड़ित जनता का धर्म परिवर्तन करने से रोका। लाला लाजपत राय इस कार्य में अग्रणीय रहे। जोधपुर के अकाल में लोगों की सहायता हेतु 1400 अनाथ बच्चे आर्य अनाथालयों में पालन पोषण के लिए लाए गए। mahatma hansraj एक राष्ट्रभक्त भी थे, परंतु असहयोग आंदोलन के समय उन्होंने डीएवी कॉलेजों को बंद करने का घोर विरोध किया था। उनका कहना था कि इन कॉलेजों पर ना तो विदेशी सरकार का कोई नियंत्रण है और ना ही ये सरकार से किसी प्रकार की सहायता लेते हैं। mahatma hansraj जातिवाद के प्रबल विरोधी थे और इन्हें हिंदू धर्म की उन्नति के मार्ग की बहुत बड़ी बाधा मानते थे। उन्होंने शिक्षा प्रसार के क्षेत्र में अनुकरणीय योगदान दिया था। mahatma hansraj जी ठोस परंतु मूक कार्यकर्ता थे। आत्म प्रचार से वे कोसों दूर भागते थे। लोगों ने उन पर राजनीति में शामिल होने के लिए बहुत जोर भी डाला, परंतु इसका एक ही जवाब था, मैं नींव में पड़ने वाला पत्थर हूँ, रचनात्मक कार्य में लगा हूँ और सदा इसी में लगा रहूंगा। और अपने जीवन के चौहत्तर वर्षों में से अट्ठावन वर्ष रचनात्मक कार्य में लगने के बाद 15 नवंबर 1938 को उन्होंने यह नश्वर देह त्याग दी। परंतु आज भी देश के 15 डीएवी डिग्री कॉलेज और 85 डीएवी हायर सेकेंडरी और हायर स्कूल और उनमें पढ़ने वाले एक लाख से अधिक छात्र छात्राएं उनकी याद को ताज़ा बनाए हुए हैं। इसके साथ ही हमारा आज का ये वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। हम फिर मिलेंगे इसी तरह की एक और पर्सनालिटी के साथ। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.